नमस्कार। The Bihar teachers history makers Facebook group की ओर से आप सबों को मेरा अभिनंदन। Mera mobile Meri Shiksha मिशन के तहत मैं आप लोगों के सामने हाजिर हूँ क्लास नवम के गणित विषय को लेकर। आज मेरा टॉपिक है सिलेबस और बेसिक गणितीय ज्ञान, अर्थात क्लास नवम वर्ग का सिलेबस क्या होगा और मेरे पढ़ाने का क्या स्ट्रेटजी होगा, आज मैं उसकी चर्चा करूंगा। सबसे पहले हम बात करते हैं सिलेबस की। वर्ग नवम के सिलेबस को छह भागों में बांटा गया है। पहला है संख्या पद्धति, जिसमें हम लोग विभिन्न प्रकार की संख्याओं, संख्याओं का संख्या रेखा पर निरूपण, अपरिमेय संख्याओं के साथ, मुख्य रूप से अपरिमेय संख्याओं के साथ होने वाले बीजगणितीय संक्रियाओं यथा जोड़, घटाव, गुना, भाग इत्यादि पे चर्चा करूंगा। दूसरा हिस्सा है बीजगणित का, जिसमें हम लोग गुणनखंड, समीकरण, समीकरण का अनुप्रयोग, इन सारी बातों की चर्चा करूंगा। तीसरा हिस्सा है नियामक ज्यामिति। इसके अंतर्गत हम लोग एक चर वाले एक घातीय समीकरण के ग्राफ के बारे में पढ़ेंगे। किसी समतल में किसी बिंदु की स्थिति को कैसे निर्धारित किया जाता है उसके बारे में बात करेंगे। चौथा हिस्सा, हिस्सा है ज्यामिति, जिसमें हम लोग विभिन्न प्रकार के प्रमेय, उपप्रमेय और उस पर बनने वाले सवालों के बारे में बात करेंगे। पांचवा जो पार्ट है इसका वो है क्षेत्रमिति का, जिसमें हम लोग विभिन्न प्रकार के two dimensional, three dimensional figure के क्षेत्रफल, वॉल्यूम, इन सारी बातों का अध्ययन करेंगे। और छठा हिस्सा है इसके सांख्यिकी और प्रायिकता का, जिसमें हम लोग विभिन्न प्रकार के आंकड़ों आदि के बारे में बात करने जा रहे हैं। अक्सर देखा गया है कि हमारे बिहार बोर्ड के विद्यार्थियों का गणित बहुत कमज़ोर होता है। मुख्य किताब पे आने से पहले उन्हें छोटी-छोटी बातों की जानकारी करानी बहुत आवश्यक प्रतीत होती है, ताकि वो मेन चैप्टर को आसानी से समझ सकें। साथ ही साथ पढ़ाने के दरमियान हम जिन बातों का चर्चा करते हैं, हम जिन थ्योरीज को पढ़ाते हैं, उसके लिए विभिन्न प्रकार के शब्दों का इस्तेमाल करते हैं। उन शब्दों से परिचित कराना भी बहुत आवश्यक मुझे प्रतीत होता है। इसलिए बुक्स पे जाने से पहले मेरा सोचना है कि बच्चों को कुछ बेसिक मैथमेटिकल नॉलेज होना चाहिए, तो शुरुआत मैं इसी बेसिक मैथमेटिकल नॉलेज से करूंगा। इसमें मैं दो से तीन दिन लूँगा, मैक्सिमम दो या तीन दिन काफ़ी है इसके लिए। इसमें मैं क्या सब पढ़ाऊँगा उसको हमने यहाँ पॉइंट वाइज लिख दिया है। सबसे पहला बात, सबसे पहली चीज़ जो मैं पढ़ाने जा रहा हूँ, पढ़ाने के दौरान बराबर उपयोग करने वाले शब्दों पदों की जानकारी दी जाएगी। इसमें जब मैं पढ़ाता हूँ तो बहुत सारे शब्दों का इस्तेमाल करता हूँ, जैसे चर क्या हुआ, अचर क्या हुआ, पद क्या हुआ, इन सब बातों की बराबर मैं चर्चा करता रहता हूँ। तो उन सब शब्दों या पदों की जानकारी देनी आवश्यक प्रतीत होती है। दूसरा चीज़ है बहुपद पर इस्तेमाल होने वाले बीजगणितीय संक्रियाओं, अर्थात बहुपद के साथ जो भी अलजेब्रिक एक्सप्रेशन, जो भी अलजेब्रिक ऑपरेशन की जाती है, जैसे जोड़ घटाव गुना भाग, इस सब बातों की जानकारी, इन बातों की जानकारी बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है बच्चों के लिए। तीसरा चीज़ जो मैं उसमें डील करूंगा वो है कुछ एक्सपोनेंशियल फार्मूलाज के बारे में। चूँकि इन सब का इस्तेमाल हर एक क्षेत्र में होगा, या हम ज्यामिति, नियामक ज्यामिति पढ़ें या ज्यामिति पढ़ें या मेंसुरेशन पढ़ें, इन सब चीज़ों का इस्तेमाल हर एक क्षेत्र में हम करेंगे। चौथा चीज़ है गुणनखंड, इसका भी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है सवाल को बनाते समय। किसी भी सेक्टर के सवाल को हम सॉल्व करें तो गुणनखंड की जानकारी बहुत ज़रूरी है। और कुछ अन्य रूल्स, जो पांचवा है कुछ अन्य रूल्स, अर्थात प्रॉब्लम को सॉल्व करते समय कुछ बेसिक रूल्स की जानकारी बहुत ज़रूरी होती है, जैसे वितरण नियम हुआ। छठा है चैप्टर पढ़ाते समय भी कुछ बेसिक जानकारियां दी जाएंगी। जब मैं चैप्टर पढ़ा रहा होऊंगा तो अगर मुझे आवश्यकता प्रतीत होगी कि इस चैप्टर के बात को समझने के लिए कुछ बेसिक बात का जानना बहुत ज़रूरी है, तो उसकी भी चर्चा मैं कर दूंगा और आप, आपको ये कह दूंगा कि इसको आप लोग बेसिक मैथमेटिकल कंसेप्ट के तौर पे याद रखें, वो चैप्टर टू चैप्टर बदलता रहेगा। तो ये हमारे पढ़ाने का स्ट्रेटजी होगा। आज मेरे क्लास का दूसरा दिन था। शुरुआत मैं बेसिक मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट से करूंगा, जिसमें मैं दो या तीन दिन लूँगा, क्योंकि ज़्यादा दिन लेना भी ठीक नहीं है, मेन सिलेबस पे आना बहुत ज़रूरी है, इसलिए इसमें मैं अधिक से अधिक दो से तीन दिन लेने जा रहा हूँ। <clears throat> आप सबों से मेरा विनम्र निवेदन है कि मेरे हर एक वीडियो को गौर से देखें और कमेंट के थ्रू अगर कोई समस्या आती है तो उसको कमेंट के थ्रू मेरे संज्ञान में लाएं, मेरे जानकारी में लाएं।
और अगर आप सीरियली देखेंगे हर एक वीडियो को तो मुझे पूरा उम्मीद है कि आप मैथमेटिक्स को बहुत आसान तरीके से समझ सकते हैं। धन्यवाद।